तो यहाँ पर बताया कि श्रील prabhupada बोल रहे हैं कि लोग जो हैं बेसिकली आलसी हैं, ढीले हैं, बिल्कुल procrastination में फंसे हुए हैं। आज का काम कल करेंगे, कल का परसों करेंगे, ऐसे लोगों के मन में विचार रहता है। और जो आलस्य श्रील prabhupada कह रहे हैं वो आलस्य भौतिकता में भी आलस्य दिखा रहे हैं लोग। ऐसे नहीं कि भौतिकता में बहुत बड़े चढ़े हैं, बड़े एंग्जाइटी तो है लोगों को, लेकिन आलसी लोग हैं। अगर लोगों को तनख्वाह मिलती रहे, घर बैठे बैठे कोई ऑफिस जाने के लिए माई का लाल तैयार नहीं होगा। और भैया ऐसे ही ठीक है, ऐसे गाड़ी चलती रहने दो, झेल लेंगे, निकाल लेंगे उसको। अगर कहीं से घर से बाहर निकलना होगा फटाक से पार्क जाके या मार्केट में जाके काम निकाल लेंगे। लोग देर तक सोते रहते हैं। श्रील prabhupada एक बार मॉर्निंग वॉक के लिए गए थे, लंदन में थे, वो पार्क में गए सुबह 5 साढ़े 5 बजे, कोई था ही नहीं पार्क में, बिल्कुल खाली सुनसान पड़ा था। तो श्रील prabhupada कह रहा है देखो लोग कितने आलसी हैं, इतने बड़े बड़े पार्क बने हुए हैं, वो ऐसा लग रहा है कि हमारे लिए ही बने हुए हैं, भक्ति इसमें आके इसको यूज़ कर लें बस। जो लंडनर्स, जो लंदन के निवासी हैं, उन्होंने पार्क तो बना लिया, लेकिन उसका उपयोग करने की उनमें वो एनर्जी, वो ऊर्जा उनमें है ही नहीं। आध्यात्मिक जीवन में भी लोग लेजी हैं, आलसी हैं, कोई उसके अंदर एक्साइटमेंट, उत्साह जो है बिल्कुल भी लोग दिखाते नहीं हैं। और श्रील prabhupada बोल रहे हैं कि आध्यात्मिकता में आलस्य क्या है कि लोग आत्म साक्षात्कार के बारे में सोचते ही नहीं है कि हमें आत्म साक्षात्कार करना है, उसके बारे में कोई लोगों का विचार है ही नहीं। और भैया जैसे चल रही है गाड़ी चलने दो, इक्विलिब्रियम चल रहा है, बस सुख दुख का एक कॉम्बिनेशन इतना होना चाहिए कि उसको झेल लेंगे, बस गाड़ी आगे चलती रहेगी। ये नहीं सोचेंगे कि आत्म साक्षात्कार कि मैं कौन हूँ, भगवान कौन है, भगवान से मेरा क्या संबंध है, कैसे उस संबंध को जागृत करूँ। इस विषय में जानकारी प्राप्त करने के लिए उनका कोई मोटिवेशन उनके अंदर, कोई प्रेरणा उनके अंदर बिल्कुल भी दिखेगी नहीं। इसलिए chanakya पंडित कह रहे हैं कि आयुषा क्षण एकोपि ना लभ्य स्वर्ण कोटि भी, आप करोड़ों गुना आप सोना, आप टनों के टन सोना आप देकर भी आप एक क्षण का समय भी खरीद नहीं सकते। लेकिन दुख की बात यह है कि लोग आलस्य के अंदर इस कीमती समय को लोग ऐसे ही गंवा रहे हैं बिना किसी लाभ के। इसीलिए हमारे शास्त्रों में बोल रखा है कि आलस्य को छोड़ो, उठ जाओ, खड़े हो जाओ। <clears throat> आप देखो चैतन्य महाप्रभु बोल रहे हैं जीव जागो जीव जागो गोरा चांद बोल रहे हैं, बोल रहे हैं उठ जाओ भाई, कब तक ये pishachi की गोद में लेटे रहोगे? और pishachi की गोद में लेटेंगे जाके तो नेचुरली वो जो पिशाचनी है उसका काम ही है खून चूसना। वो खून चूस लेगी, आयु कम हो जाएगी। वही बात prabhupada की वहाँ पर आके मैच हो जाती है। तो चैतन्य महाप्रभु को बोल रहे हैं जीव जागो जागो भाई, उठ जाओ, बाहर निकलो यार अपने खोल से। क्या आप अहम ममेती के अंदर फंसे हुए हो? क्या आलस्य के अंदर पूरा जीवन खराब किए जा रहे हो? <clears throat> katha upanishad 1.3.14 में बोला है कि उत्तिष्ठत जागृत प्राप्य वरान निबोधत, कि ओ जीव तुम इस भौतिक जगत में क्यों सो रहे हो? उत्तिष्ठ, उठ जाओ। और ये जो आपको मनुष्य जीवन रूपी आपको जो वरदान, आपको ये जो अनुपम भेंट आपको प्राप्त हुई है, उसका सदुपयोग कर लो। ये katha upanishad में लिखा। भगवत gita में भगवान कृष्ण ने कई बार अर्जुन को बोला उत्तिष्ठ उत्तिष्ठ। भगवत gita में भगवान बोल रहे हैं कि अपना हृदय की दुर्बलता त्याग दो, क्षुद्रम हृदय दौर्बल्यम, कि ये जो आपके हृदय की क्षुद्र घटिया अनर्थ रूपी जो दुर्बलता है, वो ये कैसे करेंगे, सुबह उठेंगे बड़ी प्रॉब्लम होगी, हमसे नहीं उठा जाता जी सुबह। तो भगवान कह रहे हैं त्यक्तवा हृदय दौर्बल्यम, अपने इस तुच्छ हृदय की दुर्बलता को त्यक्तवा, इसको त्याग के त्यक्तवा उत्तिष्ठ परंतपा, ओ शत्रुओं को जीतने वाले उठ जाओ, खड़े हो जाओ। भगवत gita 2.3 में बोल रहे हैं भगवान, बिल्कुल शुरुआत के अंदर। आगे भगवान भगवत gita में 2.37 में बोल रहे हैं कि देखो तुम लड़ने से क्यों डर रहे हो, तुम्हें आखिर युद्ध करने में क्या प्रॉब्लम है? युद्ध करने के सिर्फ दो ही तो परिणाम निकलेंगे, या हारोगे या जीतोगे। तो भगवान कृष्ण कह रहे हैं हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम, अगर मर गए तो स्वर्ग प्राप्त हो जाएगा। जितने भी लोग बिना पीठ दिखाए जो युद्ध में लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त होते हैं, वो सीधा स्वर्ग आदि लोकों में पहुंच जाते हैं। इसीलिए तो जो क्षत्रिय हैं वो बड़ी प्रसन्नतापूर्वक लड़ने के लिए जाते थे कि जो ब्राह्मण सैकड़ों यज्ञ करके जो <coughs> जिसका लाभ उठाएंगे, हम युद्ध में वीर गति को प्राप्त हो गए, वो लाभ हमें यूं ही मिल जाएगा, इसलिए कभी टेंशन नहीं लेते थे। लेकिन आज की डेट में ना तो क्षत्रिय रहे ना ब्राह्मण रहे, सब कलो शूद्र संभवा, सब लोग शूद्र हैं। तो भगवान कृष्ण कह रहे हैं कि हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम, मर गए तो स्वर्ग प्राप्त होगा, जित्वा वा भोक्ष्यसे महिम, और अगर जीत गए तो पृथ्वी का भोग करना, और नुकसान कहाँ पर है? तो इसलिए क्योंकि हार गए मर गए तो भी नुकसान नहीं है, जीत गए तो भी फायदा है। तो फिर इसीलिए भगवान कृष्ण अर्जुन को बोल रहे हैं तस्मात् उत्तिष्ठ कौन्तेय, इसलिए हे कौन्तेय, हे कुंती पुत्र अर्जुन, उत्तिष्ठ, उठ जाओ और युद्धाय कृत निश्चया, और दृढ़तापूर्वक युद्ध के अंदर भाग लो। मतलब अर्जुन क्षत्रिय है, उसका कर्तव्य है युद्ध करना। आप लोग क्षत्रिय नहीं हो, अगर आप लोग शूद्र हो, जो जॉब कर रहे हैं, जितने लोग जॉब कर रहे हैं सब शूद्र हैं। सुनने में बुरा लगेगा लेकिन वेल फैक्ट यही है। जितने लोग व्यवसाय कर रहे हैं, चलो वैश्य हैं। तो आप अगर वैश्य हो, अगर आप बिजनेसमैन हो, अगर आप शूद्र हो, जॉब कर रहे हो, उत्तिष्ठ, उठ के आपको अपने अपने कार्यों में संलग्न होना चाहिए भौतिक रूप से और आध्यात्मिक रूप से आपको उठ के प्रयास करना चाहिए जानने के लिए कि हम हैं कौन, भगवान से संबंध क्या है, कैसे उसको जागृत करेंगे हम। ये बेसिक मोटो है किसी भी हमारे, आप भगवत गीता उठा लो, भागवतम उठा लो, चैतन्य चरितामृत उठा लो, कोई ग्रंथ महाभारत उठा लो, सबके अंदर यही पॉइंट है, सबको यही प्रेरणा दी जा रही है कि आगे बढ़ो, उत्तिष्ठ, जाग जाओ, उठ के खड़े हो जाओ और कार्य करना शुरू करो आप। और वो कार्य क्या करना है? कार्य करना है कि अपने स्वरूप को जानने के लिए प्रयास करना चाहिए। आगे भगवान भगवद गीता 4.42 में कह रहे हैं कि तस्मात् अज्ञान संभूतम, कि अज्ञान जनित, हे अर्जुन, अज्ञान जनित हृतस्थम ज्ञानासीनात्मना, कि अर्जुन तुम्हारे हृदय में अज्ञान जनित जो है संशय तुम्हारे हृदय में पैदा हो गया है। तुम ये जो अज्ञान जनित जो हृदय दौर्बल्य, दुर्बलता, विवेक तुम्हारा जो नष्ट हो गया है, उसको हटाने के लिए छित्वैनम संशयम योगम आतिष्ठोत्तिष्ठ भारता, कि उठो और ज्ञान की तलवार से ये जो अज्ञान है इसको काट दो। ये जो अज्ञान क्या है कि हम कृष्ण से स्वतंत्र हैं। अज्ञान क्या है कि मैं ये शरीर हूँ और ये जो परिवार वाले हैं ये मेरी संपत्ति है। इस अज्ञान को काट दो ज्ञान के तलवार से और आगे बढ़कर आप माया से युद्ध में नियोजित हो जाओ। भगवद गीता 11:33 में भगवान कृष्ण कह रहे हैं तस्मात् त्वम उत्तिष्ठ यशो लभस्व, कि अर्जुन उठो और यश को प्राप्त कर लो। यश सामने खड़ा है, यश तुम्हारे इंतजार कर रहा है, बस तुम्हें उठना है और इस यश को ऐसे अपने कब्जे में करना है। क्यों भगवान ऐसा कह रहे हैं कि यश सामने पड़ा है, बस तुमने उठाना है? भगवान उसका रीज़न बता रहे हैं इस 11वें अध्याय के 33वें श्लोक में भगवान कह रहे हैं जीत्वा शत्रुन भुंक्ष्व राज्यम समृद्धम, और अपने शत्रुओं को जीत लो और राज्य का भोग करो। कैसे कर लूं? भगवान कृष्ण कह रहे हैं मया एव एते निहता पूर्वमेव, मैंने सब लोग पहले से ही मार चुका हूं। मैं जितने भी ये सामने तुम्हें दिख रहे हैं ना, इधर उधर दोनों तरफ, कौरवों की तरफ पांडवों की तरफ, मैं पहले से ही इनको मार चुका हूँ। निमित्त मात्र भव्य सव्य साचिन, तुमने तो बस निमित्त बनना है। निमित्त का मतलब होता है कि एक हायर अथॉरिटी है उसका सर्वेंट बनना है। निमित्त का मतलब है कि भगवान कृष्ण सर्वे सर्व है, हमने तो उनकी आज्ञा का पालन करना है। और अगर हमने भगवान कृष्ण की आज्ञा का पालन कर लिया अगर हमने, तो निमित्त मात्र अगर हम बन गए, भगवान के हाथ का इंस्ट्रूमेंट अगर हम बन गए, तो कितना यश प्राप्त होगा। भगवान के हाथ में एक इंस्ट्रूमेंट रहता है, देखो वंशी, वंशी का यश भगवान जितने फेमस हैं उतने वंशी जो है भगवान की बांसुरी वो फेमस है। भगवान जितने फेमस है उतना ही सुदर्शन चक्र फेमस है। भगवान के हाथ का यंत्र बनना कोई मजाक बात थोड़े ना। इसलिए तो चैतन्य mahaprabhu ने दक्षिण भारत की यात्रा में रामानंद राय से पूछा था कि सबसे यशस्वी व्यक्ति, सबसे प्रसिद्ध व्यक्ति कौन है? तो रामानंद राय ने बोला था जो कृष्ण भक्त है, जो भगवान कृष्ण का सेवक है, वो सबसे यशस्वी, सबसे फेमस है। तो इसी वही बात यहाँ पे भगवान कृष्ण कह रहे हैं कि यश प्राप्त कर लो, लेजी आलस्य के अंदर मत आप उलझ कर अपना टाइम खराब कर।